Hello students, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की हम इस वीडियो में HTET-2018 का जो साइंस का लेवल 2 का एग्जाम है वो आपके सामने लेके आए हैं। तो इससे पहले हम 2017 साइंस के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो आज हम 2018 के question paper के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ से हम क्वेश्चन जो है स्टार्ट कर रहे हैं स्टूडेंट, 91 से लेके 150 तक जो होता है आपका सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, जो मैंने आपको लास्ट पेपर में भी बताया था। तो ये साइंस से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन है, तो देखो स्टूडेंट्स, जो सबसे पहला क्वेश्चन था 91, ये देखो दोनों आपके मीडियम में दे रखा है, आप दोनों स्टेटमेंट्स को पढ़ सकते हो। तो मैं यहाँ पर ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सिर्फ ये स्टेटमेंट्स आपको दिखाऊँगी, आप इनको रीड कीजिए और मैं इनके आंसर जो है वो आपको बताऊँगी। तो क्वेश्चन नंबर 91 का क्वेश्चन ऑप्शन नंबर थर्ड जो है बिल्कुल ओके है। क्वेश्चन नंबर 92, तो जो क्वेश्चन नंबर 92 है इसका ऑप्शन नंबर 2 जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 93 है, आप इनको रीड करना जरूर स्टूडेंट्स, बिना रीड किए आप इनको नहीं समझ पाओगे। मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है तो मैं आपको सिर्फ इनके आंसर्स बता रही हूँ। और स्क्रीन को मैंने पॉज ऑलरेडी कर रखा है, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए, चाहे यहाँ पे पढ़ लिए तभी सब आ जाएगा आपको। तो इसका ऑप्शन नंबर 1 जो बिल्कुल करेक्ट है। 94 में एक न्यूमेरिकल पूछा गया था आपका, जो कि आपके इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड था, 10th class का इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है, उसमें से ये न्यूमेरिकल पूछा गया था। तो इसका ऑप्शन नंबर 4 यानी कि 12 ओम जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन नंबर 95 पूछा गया था, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है आपका वो थर्ड है, ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 96 में सीएनजी, डीजल और पेट्रोल को उपस्थित जो है परमाणु, जो इनके कार्बन परमाणु की संख्या के अकॉर्डिंग लिखना है, तो आप इनके परमाणु अकॉर्डिंग संख्या के अकॉर्डिंग लिखोगे तो आपका ये ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल करेक्ट है। उसका 97 क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, तो 97 क्वेश्चन में देखो आपको उनको व्यवस्थित करके लिखना है। तो आप देखोगे कि जो इसका ऑप्शन आएगा वो बिल्कुल करेक्ट आएगा फोर्थ, यानी कि ऑल ऑफ these, तो इसका ऑप्शन नंबर 4 जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98, 99 एंड 900। तो 98 में देखो कंपाउंड जिसके अंदर, तो स्टूडेंट्स जो हमारा 98 क्वेश्चन है ऐसा कंपाउंड जिसमें कैटायन जो है वो आइसो इलेक्ट्रॉनिक होंगे, तो वो एटम कैसे हैं, तो वो आएगा आपका के टू एस, यानी ऑप्शन नंबर 3 जो आपका बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद 99 क्वेश्चन करते हैं, सीड जिसके अंदर प्लांट्स जो होते हैं आपके डिस्पर्स नहीं होते हवा के द्वारा, तो इसका ऑप्शन नंबर 3 जो है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 100, इसका क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर 1 जो है बिल्कुल करेक्ट है। इधर आप हिंदी मीडियम में भी क्वेश्चन पढ़ सकते हो और इंग्लिश मीडियम में भी रीड कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 101 है, तो इसको क्वेश्चन को अच्छे से रीड करो, तो इसका जो ऑप्शन नंबर 1 है वो बिल्कुल ओके है। नेक्स्ट है 102, मलेरिया के दौरान मच्छर द्वारा रुधिर में छोड़ा जाने वाला उत्पाद। तो मलेरिया से रिलेटेड एक क्वेश्चन जो आपका पूछा जाता है हमेशा, तो इसका ऑप्शन नंबर 4 जो है बिल्कुल ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 103 जिसमें जो आपका है ऑप्शन नंबर टू जो है बिल्कुल ठीक है, यानी कि सी और डी बोथ। नेक्स्ट है question number four. Question number four में जो ऑप्शन नंबर फोर है इसका बिल्कुल करेक्ट है। आप इनको रीड करते रहिएगा स्टूडेंट, रीड जरूर करने, इनको पॉज कर लो वीडियो को और रीड जरूर कीजिएगा। जिसको ये question paper चाहिए तो वो मेरे को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी मैं आपको, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा सकती हूँ इसकी। क्वेश्चन नंबर 105 में देखो स्टूडेंट्स, जो आपका ऑप्शन नंबर फोर है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 106, इसके अंदर जो ऑप्शन नंबर थ्री है बिल्कुल करेक्ट है आपका। नेक्स्ट है स्टूडेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन नंबर जो है फोर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल पूछा गया है स्टूडेंट्स आपका, तो देखो यहाँ पर जो आपका है इसको सॉल्व करके आपका जो ऑप्शन नंबर आएगा टू बिल्कुल करेक्ट आएगा। 109 में आप इनको मैच करोगे तो आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है 110 में, इसमें भी आपको मैच करना है तो आप क्या देखोगे, जो आपका ऑप्शन नंबर टू है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है स्टूडेंट्स एक सौ ग्यारहवां क्वेश्चन, तो जिसका ऑप्शन नंबर टू जो है बिल्कुल करेक्ट है। 112 में ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। 113 में जो आपका ऑप्शन नंबर टू है ये वाला, ये बिल्कुल करेक्ट है। 114 में ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है। 115 में रिफ्लेक्टिव इंडेक्स से क्वेश्चन पूछा गया, हमेशा पूछते हैं यहाँ से, ऑप्शन नंबर टू जो है इसका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन 116 में देखो आप इसको ध्यान से देखो तो इसका जो आपका है ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 117 में जो आपका ऑप्शन नंबर वन है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 118, इसके अंदर जो आपका ऑप्शन सेकंड जो है वो करेक्ट है। 119 है क्वेश्चन नंबर, इसका जो आंसर है आपका थर्ड ऑप्शन आएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120, तो इसमें जो आपका ऑप्शन आएगा ये ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल करेक्ट है आपका। नेक्स्ट है 121, तो 121 में जो फोर्थ ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है आपका। नेक्स्ट है 122 क्वेश्चन नंबर, इसमें थर्ड जो ऑप्शन है इसका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 123, तो इसका जो ऑप्शन नंबर टू है वो बिल्कुल करेक्ट है आपका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 125, जिसका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है।
नेक्स्ट है स्टूडेंट आपका लीस्ट वैल्यू पैकिंग एफिशिएंसी की, तो ये सिंपल क्यूब में होती है। ये आपका प्लस टू केमिस्ट्री से लिया गया क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए जो स्टूडेंट जो साइंस के क्वेश्चन है ये लेवल सिक्स टू एट लिखा होता है, लेकिन मोस्टली जो क्वेश्चन होते हैं इसके अंदर प्लस वन और प्लस टू केमिस्ट्री के उठा रखे होते हैं। तो देखो यहाँ पर देखो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स आया था, वो प्लस टू फिजिक्स का क्वेश्चन था। तो प्लस टू की फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है आपको पता होनी चाहिए, तभी आप ये जो है साइंस का क्वेश्चन है इसमें से आप मैक्सिमम मार्क्स ले सकते हो। क्वेश्चन नंबर 127 में ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है। 128 का सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। इसमें फोर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट है एक सौ उनतीस का। 130 का ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल करेक्ट है। आगे है क्वेश्चन नंबर 131, इसका ऑप्शन नंबर टू जो है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है 132, इसके अंदर भी ऑप्शन नंबर टू जो है आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो नेक्स्ट चलते हैं 133 पर, तो यहाँ से इनको मैच कीजिएगा तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल करेक्ट है आपका। 134 में जो है आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है। ये भी आपका प्लस टू जो केमिस्ट्री से लिया गया क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट है। डायमैग्नेटिक ये भी आपका प्लस टू का क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है। यहाँ एक्सोथर्मिक प्रोसेस कहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री आएगा, यानी कि फर्स्ट और फोर्थ में, यहाँ दोनों में हो रहा है। यहाँ पर आप ये न्यूमेरिकल करेंगे एस एच एम का टाइम पीरियड है, ये मुझे भी नहीं पता कहाँ से न्यूमेरिकल है, तो ये I hope कि ये बीएससी से रिलेटेड है एस एच एम एम्पलीट्यूड जो था। तो यहाँ पर जो इसका आंसर आया है वो 0.5, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका टू है वो बिल्कुल करेक्ट है। 139 जो है आपका डिस्टिलेशन मेथड नाइन्थ क्लास की साइंस से लिया गया ये क्वेश्चन है, तो फर्स्ट इसका जो ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर 140 क्वेश्चन पढ़ेंगे आप, फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है ये प्लस वन क्लास का, सेकंड ऑप्शन जो है बिल्कुल ओके है इसका। 141 जो क्वेश्चन है ये भी आपका केमिस्ट्री से रिलेटेड है, तो इसका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। प्लस वन की केमिस्ट्री के क्वेश्चन है ये सारे। यहाँ पर 142 में जो आपका फोर्थ ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। 143 में स्टूडेंट ये ऑप्शन नंबर थ्री जो है आपका करेक्ट है। 144 में जो आपका थ्री ऑप्शन जो है बायो का लिया गया क्वेश्चन है ये करेक्ट है। 145 का जो आपका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फोर है बिल्कुल करेक्ट है। 146 में कार्बोहाइड्रेट जो नहीं है वो किस क्या होता है, स्टेविया, तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है 147, इसका जो ऑप्शन नंबर वन है वो करेक्ट है। 148 का जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है।
लास्ट यहाँ पे स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 149 है, जिसका ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल करेक्ट है। उसका 151 है, इसका ऑप्शन नंबर टू जो है स्टूडेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो स्टूडेंट इसी तरह से जो एच टेट आपका 2019 का साइंस का पेपर है, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में जो है आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो स्टूडेंट इन वीडियोस को आप अच्छे से देखिए, एक दो बार पॉज करके देखिए। और इनमें से ऐसा होता है कि हर साल जो पिछले पेपर है उनमें से क्वेश्चन आता है या उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है, तो पिछले क्वेश्चंस को अच्छे से कीजिए आप। तो अगर आपको 2019 का भी क्वेश्चन चाहिए तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन उसका पहुंच सके। Thank you.